तो दोस्तो आज भारत और चीन को लेकर एक बहुत ही बड़ी और महत्पुन खबर निकल के सामने आई है और मात्र साथ दिनों के अंदर ही चीन का असली चेहरा पूरी दुनिया के सामने आ गया है दरसल आप सभी को पता है कि अभी हाली में भारत के यहां पर 2 मार्च 2030 को G20 के बिदेश मंत्रियों की बैठक होती है जिसमें चीन के नए बिदेश मंत्री किन गांग ने अचानक से भारत आने का फैसला ले लिया हलाकि इससे पहले जब भी भारत के अंदर कोई बड़ी मेटेंग होती थी तो चीन के जो बड़े बड़े नेता है वो इन मेटेंगों से बचते फिरते थे परन्तु अचानक से चीन के बिदेश मंत्री का भारत आना डाल में कुछ काले के रूप में देखा जा रहा था और ऐसा हुआ भी है यहाँ पर आकर चीन के बिदेश मंत्री ने भारत के साथ दोस्ती की कसमें खाई और यहाँ पर इनों ने बोला कि हम भारत के साथ अपने संबंदों को मजबूत करेंगे और हमारे सीमा विवाद को भी जल्दी से जल्दी सुल जाएंगे परन्तु दोस्तो विवाद सुल जाने की बजाए भारत और चीन का जो विवाद है वो बढ़ता ही जा रहा है और चीन बिलकुल भी इस मूड में नहीं है कि भारत के साथ सीमा विवाद को सांथ किया जाए दरसल अमेरिका के खूफिया विवाद की तरब से एक रिपोर्ट सामने निकल के आई है जिसमें यह जानकारी दी गई है कि चीन और भारत की L.A.C. के उपर जिस प्रकार की परिस्तितियां बनी हुई है उससे आंगे चल कर भारत और चीन के बीच में किसी बड़े सेने टक कराओ का खत्रा उत्पन्न हो गया है और चीन जिस प्रकार से L.A.C. के उपर भारतिय सेनकों को उकसाने का काम किया है तो इससे भारत और चीन के बीच में संगर्स बनने का जो खत्रा है वो और भी जादा बढ़ चुका है वैसे बेभी हाली में भारत सरकार के द्वारा या हाइलेट जारी किया गया है कि कोई भी भारतिय सेनकों का जबान चीनी मोबाइलों का इस्तमाल ना करे क्योंकि चीनी सेना इन मोबाइलों के माध्यम से भारतिय सेनकों की जासूसी कर रही है फिलाल में चीन के जो विदेश मंत्री भारत के अंदर आकर सांती का ढौंग करक और असलियत में चीन जो कर रहा है बो तो पूरी दुनिया ही जानती है पर आप सभी को क्या लगता है और क्या आंगे चल कर भारत और चीन के सम्मंद नॉर्माल हो पाएंगे आया फिर ना कमेंट बोक्स में प्रियावज दीजेगा वीडियो देखने के लिए धन बाद जहेंद वंदे मातरम